हेलो नमस्ते अब्रीबन मौन इलेशा फेरी पनिया से गश्यू मेरी यूट्यूब सैनल मा युटा नाया वीडियो दिये रहा यो मेकानिक्स अफ एस स्ट्रक्चर को थार्ड लेक्चर हो रहा यसमें आमिले च्याक्टर वन बाटन है 1.2 रव 1.3 को टॉपिक हेरने सो आज आको हमरो टॉपिक होने सो 1.2 बाटन स्ट्रेंथ स्टिफनेस और स्ट्रेविलिटी रत्यस पचार हैं मिले यसे यही वीडियो मा चेहीं 1.3 को बेसिक 2.5 अजम्शन्च पने हैरने सो यसे पन्दा आगाडिको वीडियो यही तेपाइल एनुगापको पाईन न वाने छे तो वीडियो मेले description box में राख्धेएक देईकुशु। तप अहले त्या गयरो लिंक मां क्लिक गरए यहला सकनूनेशु। र अज जय पानी वीडियोज आउने सानेशुक। अब हामीले आज आको content लाई लिए र अगाडी बढ़ु। सो नंबर ए माध ye मुसाँग एस्ट्रेंथ कुझे पनी मीटेडियलको एस्ट्रेंथको पुर्या गरने हो वने तो इस्ट्रेंथको मतलब क्यों इस्ट्रेंथ वने पाछी मैले एommtा कुर्या वन्हा शक्षु केपचिटि अस्ट्रक्चर मनाले कुने पने श्रक्षर को छम्ता अब कियो को छम्ता था टू रेसेस्ट अपलाईड लोड्स विदाउट फेलियर हामीले कस्त मान्छेलाई श्ट्रॉंग बन्छो यस्त stubborn मान्छे लाई हामीले देस्ट पीटि임 थेसलाई किहीं बन्षो तो तो लाई हामीले के बन्छो तो यतपनी पंच्छagain का तो सब रेसिस्त बना सकतीю तो ह क्यो आखें के घरमी लोड फेकल स्ट्रॉंग हो कसे लाई देहरे इस्ट्रेस आयो देहरे दुख छा तरह पनी तिसलाई क्यी पनी वह ना तिस लाई के बन चो mentally strong बन चो तिस तही यह यदी यूटा column चा, beam चा, column चा यहां आमी लेदना सक्छो यहां column beam को चेहीं यहां फ्रेम चा और यहां माती चेहीं slab राकिये चा अब लोड आऊंचा यहां, slab मा आयो, slab बाट बीम मा गयो, beam बाट कॉलूम मा गयो, र कॉलूम बाट तला foundation मा जानचा अब यो लोड, जती लोड यहां आई राचा, यो सब लोड रेसिस्ट गळना सक्छा वने तीसको केपैसिटी लाई मेले के वांचो ता, strength वांचो धेरे लोड रेसिस्ट गळना सक्छा के वने तीसको के strength एकदम हाई सा, कम लोड मा ते फ्रेक्चर वाइदियो वने, फेल वाइदियो वने, तीसलाई मेले के वांचो तेकदम low strength हो सा, हो, so strength is the capacity of a structure और its elements to resist applied loads without failure एती मात रहे हो इसमा बुजन पने पुरा अब नेक्स्ट हामी ले बुच्छाओं की stiffness वने को क्यों सो नमबर बी मा सब मा संग इस्टीफनेस जो सरी, strength की थे ता capacity थे ओ, माती बाटा आये को लोड हरू, रेसिस्ट गार न सकने, without being failure, तेसे गरी stiffness पनी, capacity of a structure और यह पनी इस्टोचर को capacity नहीं होता, यह की को capacity हो लाका, to resist को आएम होदिो, तास्योजस्ट, देस्टेस्ट, लाका, को का ,ativिकलण हो वाका, को को granular है, अवे तेस, बास्योच George M. सेटलमेन्ट इटिसी द्यूटु अपलाइड लोड्स यहां के वन्ना खोजिराशा वने मानो यो यूटा बीम्स यो यूटा सिंप्ली सोपोरेड बीम्स यहां अमाईले यूटा लोड दिये अब यो लोड ले गर दा यदि यसमा पुने पनी फेलियर आये न रो यो बीम्स यहां रेसिस्ट गरना सक्यों वने तेस्तों केपैसिटी लाए आमीले स्ट्रेंद वने अब यो अपलाइड लोड ले गर दा मानो यहां डीफार्मेशन आवना सक्षा यहां बेनिंग दखौन बने को हाई ना इसको चमता लाए जसले यो डिफॉर्मेशन लाए रेसिस्ट गवनना सक्सा तो यो केपैसिटी लाए मेरे के बने कुछु ता इस्टिफनेस बने कुछु यो डिफ्लेक्शन अरुना होस अथवा महिले योटा कॉलूम राखे कुछु यो कॉलूम आथी फ्रवीचन पाहै ना कैपैसेती लाए क्के बने कि बने का मेले श्टिफनेस बने कुछु लेक्तवर आपीचन कुछु वाजना पर लिफ्लीने मेरी क्वान सबाघिवर्म ad utan कि इस्टिफनेस बतीकि अबरी कःग़् मेरीनेकशन जसाना शेना बने खुछिल झावने य in its original position due to the application of external loads मानों यहोटा कुनें फ्रेम्-चा यह मान्थी कुנה पन लौड आयों यौन फ्रेम चेहीं अपनें फ्रेम्दा वमद्रस्चाफ रंस् Terry होत्यों वनें योघ के वाइस को अन्यस्टेहलिटी वहयों । आपनों ठामा बसना सके ना, तो छत्ति लॉड आताप वनें यह दी फ्र आपने ृष्थौम आई दियो CRT बेसिक एजम्संस वानेको जसते खुने पने इस्ट्रक्चर को लोड रतेसको एफेक्ट लाई एनलाईज गरदा अथवा डिजाइन करदा हामीले केह की कुरा एजिम करनू करशा केह की कुरा चहीं हामीले आफेले मान्नू करशा और त्यों कुरा आरू केके उन्ता सो तो आमी संग चार पांच वटा एजम्शन अरु संद तेर एजम्शन अरु एड़ मार मिले नमबर वन मा के वने को साथ So for the analysis of structures and structural elements following basic assumptions are made So number one मा वने को सा The material used is homogeneous Homogeneous वने को के हो वने जती पनी material हामिले यूज गर दहीछ हो मानाव हामिले beam को लागी गर्यों वने रब beam मां concrete छो वने Beam मां यहां cement concrete छो वने यहां पनी cement concrete नी होँच यहां आएना कि यहां cement concrete यहां फेरी brick छो तेस्तो चेहीं है नए सब वी केस हता यहँटे material हो होमोजीनियस साथ नमबर टू में क्ये वहने को साथा दो मेटेरियल योज़ इस आईसो ट्रोपिक आईसो ट्रोपिक वहने क्यों आईसो ट्रोपिक वहने को सेम प्रोपर्टी इन अल्ल डायरेक्शन्स ज़स्ते यो योटा बीम को लागी जुन प्रोपटी यहां लागो उन्छा ते प्रोपटी यहां पने हुन्छा ते प्रोपटी यहां पने हुन्छा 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 यहां पने हुक्स लौ अब दो मेट्रियल अवेज हुक्स लौ वहने के हो वहने इस्ट्रेस इज डायरेक्ली प्रपोर्शनल टू इस्ट्रेन है अब इसले अरको कुरा के वहने कुछ हा वहने इस्ट्रेस एंड इस्ट्रेन बीज को जुन रिलेशन होन छ त्यो लिनियर होन छ यह कुरा कासले वहने को हो हुक्स लौले वहने को छ इलास्टिक लिमिट समा छेहीं stress is directly personal to a strain, stress and strain relationship linear भन छा, that is, perfectly elastic छा भने कुरा छेहीं जना आयेको छा हाम रो जती पनी material हामेले यूज़ गर दाई छाओ, त्यों सब्सक्राइब मेटेरियल इस्टीफ शा, एक चोटी आपनो ठाउं वाट आपनो पोजिशन चेंज गरे को छाओ भने फेरी त्यों लोड त्यां वाटा आमेले हटाये वने रिवोग गरे वने फेरी त्यों आपनो अरिजनल पोजिशन मा आउने सब रह फूर्थ नंबर मा मला यहां के वहने को सब आने चाहिए हूँ प्रिंसिपल आफ शुपर पोजिशन इस एपलिकेबल प्रिंसिपल आफ शुपर पोजिशन इस एपलिकेबल मानाव यदि F1, F2, F3, F4 फोर्थ एक्ट गर्दाइस हो वने यो फोर्थ को जुन युटा रिजॉल्टें ठुन्सा मानाव आर यू आर ले दीने जुन रिस्पॉंस हा त्यों रिस्पॉंस बराबर यू सब्भई फोर्थ F2, F3, F4 यो F1 प्लस F2 प्लस F3 प्लस F4 यो चार अटा को जुन रिजॉल्टें डाउंसा मेरो आर अब यो आर ले दीने रिस्पॉंस will be equal to the cumulative sum of response of all these forces मनाले यो आर ले गर्दा बानो कुले स्ट्रक्चर मा moment M आयो वने यो M1, M2, M3 रो M4 को cumulative sum will be equal to capital M सो यो कोया कसले वने कोशा था पिंस्पॉल अब सुपर्पोईशन ले वने कोशा रह यो मेकानिक्स अप इस्ट्रक्चर मा एनलाइसिस गर्दा मेट्रियो अरुमा एप्लिकेवल होंचा बनने एदेंशन पनी गर्दी कोशा सो येस वीडियो मा एती नहीं राखूंँ अब नेक्स्ट वीडियो मा है मिले टाइपस अफ लोड को बारे माँ हेटने सूँ और सतत धन्य बात